OCD depression से बचने का अद्भुत फार्मूला आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। फार्मूला क्या है? सोच के ऊपर समझ अप्लाई करनी है। कैसे करनी है, यही प्रक्रिया इस वीडियो में जानते हैं। मैं Rajender Jodhpuria, अनुपम पैराडाइज सिरसा हरियाणा की तरफ से आज की इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। OCD depression में बहुत सारे विचार आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी एक विचार को हम पकड़ लेते हैं। जैसे एक विचार आता है जो चेकिंग वाली OCD है उसमें कि ताला खुला रह गया तो कुछ हो जाएगा, कुछ डाउट मन में आते रहते हैं। तो अब देखिए कि ये सोच है, ये एक विचार है, ये चलते ही रहते हैं, विचार कभी रुकते नहीं हैं। कंटेमिनेशन OCD में भी बहुत सारे विचार आते हैं कि गंदगी फैल जाएगी, गंदे हो जाएंगे, और बाकी रिलीजियस OCD में भगवान सजा दे देंगे। तो ये विचार है। अब आपने दूसरा कदम उठाना है कि इसके ऊपर समझ अप्लाई करनी है कि समझ, समझ क्या है, विजडम, कि क्या इसके ऊपर कोई एक्शन लेना अनिवार्य है या इसे let go कह देना है। समझदार इंसान कौन होता है? जो सोच समझ कर कार्य करता है। देखिए कि कहा गया ना कि सोच कर कार्य करो, जैसे कहा गया है कि सोच समझ कर कार्य करो, ये नहीं कहा गया है कि सोच कर कार्य करो, सोच समझ कर, कि पहले सोच लो फिर उसे समझ लो। OCD और Depression में क्या होता है कि सोच और कार्य हो जाता है, सोचा एक्शन हो गया। कंटेमिनेशन OCD में सोचा गंदगी है तो सारा कुछ साफ कर दिया। चेकिंग OCD में कि सोचा कि ताला खुला है, बार बार चेकिंग शुरू कर दी। रिलीजियस OCD में सोचा कि भगवान सजा दे देंगे, माफ़ी मांगना स्टार्ट कर दिया। बाकी OCD जो रेबीज वाली है, HIV वाली है, सोचा कि HIV हो जाएंगी, सोचा कि HIV हो जाएगी तो बार बार रीइंश्योर या टेस्टिंग करवानी शुरू कर दी। Depression में सोच लिया कि बर्बाद हो जाएंगे, असफल हो जाएंगे, तो चुप रहना स्टार्ट कर दिया, प्रयास करने ही छोड़ दिए। तो इसमें एक गायब है। तो OCD और Depression में जो गायब रहता है पक्ष वो है समझ वाला, क्योंकि समझ होती नहीं, सोचना होता है और कार्य होता है। तो कहा ऐसा ही गया है कि सोच समझ कर कार्य करो, तो सोचना है, उसके ऊपर समझ अप्लाई करनी है। जिस दिन आपने समझना स्टार्ट कर दिया, OCD depression गायब हो जाएगा। कि जैसे कंटेमिनेशन OCD में विचार आया कि सब कुछ गंदा हो जाएगा, तो समझ इसके ऊपर अप्लाई करनी है कि क्या वास्तव में गंदा हो जाएगा, कैसे गंदा हो जाएगा, क्या कोई टच करने से चीज़ गंदी होती है। ज्ञान काम आएगा। समझ का मतलब है अवेयरनेस, जागरूकता, कि इस पल में हम है कहाँ, वर्तमान में होती है जागरूकता। कि देखिए कि विचार आ गया है कि गंदगी फैल जाएगी, तो इस गंदगी फैल जाने इस गंदगी फैलने के विचार में कितनी सच्चाई है? क्या ये मेरा रैशनल विचार है, क्या मेरा ये इरेशनल विचार है, क्या मैं जो एक्शन करता हूँ करता हूँ वो किसी कंडीशनिंग के द्वारा कर रहा हूँ या मेरा चुनाव रहता है। जब आप इस तरह से जागरूक रहेंगे, समझ की शक्ति को पहचान लेंगे, तो OCD, depression व अन्य तमाम मानसिक परेशानियां पल भर में गायब हो जाएंगी। अगर ये बात सोच और समझ वाली खाने में बैठ गई तो बल्ले बल्ले, नहीं बैठी तो थल्ले थल्ले, फिर भी थल्ले थल्ले को बल्ले बल्ले में बदलने के लिए आप online offline Psycho Guru team से बात कर सकते हैं। सोच समझ को हम गुस्से में भी अप्लाई कर सकते हैं कि जैसे आपको एक गुस्सा है किसी इंसान से, किस इंसान ने गलत कर दिया, अब समझ ये है कि क्या इसी वक्त गुस्सा करना जायज़ है, इससे मेरी एनर्जी भी ख़राब होगी, मेरा मूड भी ख़राब हो जाएगा, मेरा रिश्ते हैं वो भी गड़बड़ हो जाएंगे, तो हम रुक जाते हैं, गैप मेंटेन कर लेते हैं। जो सोच तो एकदम एक्शन लेने के लिए मजबूर करती है, लेकिन जो समझ है वो हमें एक्शन लेने में मदद करती है कि क्या हमें एक्शन लेना है या नहीं लेना है। बस इतनी सी बात समझनी है। आप Rajender Jodhpuria वेबसाइट पर रिटर्न में टिप्स पढ़ते हैं, इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ।